नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, this is Dheeraj Dwivedi from Guruji world. Uttar Pradesh के सभी बहन भाइयों का हार्दिक स्वागत है। यहाँ पर चल रहा है फास्ट रिवीजन तृतीय सेमेस्टर का। ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है सामाजिक अध्ययन का। बिना रुके यहाँ पर फास्ट रिवीजन करेंगे, एग्जाम बहुत करीब में है और कौन-कौन से एग्जाम के तहत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे। चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। Guruji WORLD की सदस्यता ग्रहण करने के लिए, आगामी यूपी टेट और सी टेट को प्राप्त करने के लिए सब्सक्राइब करें अपना परिवार Guruji WORLD परिवार। आशा करते हैं आप सभी बहन भाई, आपका परिवार और आप बेहदा बेहद उम्दा होंगे और इस वीडियो को देखते हुए एंजॉय करेंगे आप। चलते हैं इस वीडियो को देखिए। सामाजिक विषय अच्छा लगे तो दोस्तों को ज़रूर बताइएगा कि यहाँ पर चल रहा है Guruji WORLD पर फास्ट रिवीजन, क्विक रिवीजन। यहाँ पर ट्रिक्स की चर्चा करेंगे बाद में। रिवीजन अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो ट्रिक्स कैसे यहाँ पर फॉलो करेंगे, कैसे क्वेश्चंस को लिखेंगे, रिवीजन क्या है देखिएगा। अगर मुगल साम्राज्य के बारे में थोड़ा ज्ञान नहीं होगा तब तक आप प्रश्न नहीं लिख सकते। जिससे प्रश्न ना आने पर भी लिख सको उसके बारे में थोड़ा सा ज्ञान होना जरूरी है। और बहुत सारे क्वेश्चंस करने वाले हैं, देखिएगा। पहले थोड़ा सा अध्ययन कर लो। मुगल साम्राज्य को पंद्रहवीं शताब्दी में किसने फैलाया? बाबर ने फैलाया, ठीक है। जिसके बाद हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां आदि आए और विस्तारित किया। चला कब तक ये वंश? 550 वर्षों तक इसका जो है यहाँ पर प्रभाव रहा है मुगल वंश, और भारत में कब्जा किया। मुगल साम्राज्य से भारत में मुस्लिम सभ्यता का समावेश होने के साथ साथ समाज में उदारता व कठोरता विकसित हो गई। याद रखिएगा, मुगल साम्राज्य ने जो है कुछ पॉजिटिव थॉट भी दिए और कुछ निगेटिव थॉट भी दिए, कुछ अच्छा किया और कुछ खराब भी किया, ठीक है। एक चीज़ याद रखिएगा, मुगल का मकसद क्या था भारत में आने का? धर्म को बढ़ावा देना और भारत की परंपरा संस्कृति को जड़ से ख़त्म करना था, उसकी संस्कृति को समाप्त करना था। याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। अगर मुगल से संबंधित कोई भी क्वेश्चन आता है इसमें ये इंपॉर्टेंट पॉइंट जरूर लिखिएगा, ठीक है। शासन 550 वर्षों तक किया है और मुस्लिम सभ्यता का इन्होंने खूब प्रचार प्रसार किया है, जिससे जो है भारतीय संस्कृति खत्म हो जाए। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब सम, अब यहाँ पर क्वेश्चन का स्टार्टिंग होता है, थोड़ा सा ब्लर दिख रहा होगा, अपनी सेटिंग में जाके वीडियो क्वालिटी बढ़ा लीजिएगा, लेकिन बात को ध्यान से सुनिएगा। मुगल का प्रशा-, प्रशासनिक क्षेत्र में योगदान, तीन तरीके के क्वेश्चन दो नंबर में पूछे जाते हैं। यहाँ से आपका इंपॉर्टेंट सेशन शुरू होता है। दो नंबर में एक प्रशासनिक क्षेत्र में योगदान पूछा जाता है, एक सांस्कृतिक क्षेत्र में, एक कलात्मक क्षेत्र में, एक सामाजिक क्षेत्र में। इन चारों क्वेश्चन को जल्दी से कवर करते हैं। इनकी प्रणाली कैसी थी? प्रशासनिक क्षेत्र की बात कर रहा हूँ। इनकी प्रणाली कैसी थी? मंगोल व तुर्की पद्धति पर आधारित थी। इसमें भारतीय प्रशासनिक का भी समावेश था, ठीक है। ये अगर याद रहता है तो आप लिखिएगा। अगर इसमें से ये पॉइंट याद रहता है, जैसे इसमें प्रशासनिक व्यवस्था का प्रधान बादशाह या सम्राट होता था। कौन होता था? प्रशासनिक व्यवस्था का जो प्रधान होता है वो बादशाह और सम्राट होता था, यानी बादशाह को ही सम्राट कहते हैं। और इससे पहले का क्या कहा जाता था? सुल्तान कहा जाता है, है ना।
लेकिन अपने भारत में इस टाइम कौन है प्रशासनिक क्षेत्र में? अपने भारत में इस टाइम जो है राष्ट्रपति होता है, तीनों सेनाओं का अध्यक्ष। और पहले मुगल शासन में क्या होता था? सम्राट होता था। इसके बाद कौन सा पद आता था? वजीर। और वजीर का काम क्या था? राजस्व विभाग या वित्त विभाग देखना, यानी पैसों वाला, ठीक है ना, पैस, पैसे का सिस्टम देखना। प्रशासनिक की जो एक इंपॉर्टेंट खूब जो विशेषता थी, इनकी प्रणाली कैसी थी? मनसबदारी प्रथा पर आधारित थी। मतलब क्या है मनसबदारी का? नगद वेतन देना, जो भी सैनिक थे उनको नगद वेतन देना और उसके साथ साथ उनको मोहरें देना, ठीक है। तो ये इनकी मनसबदारी प्रथा थी। जिले में जिलाधिकारी प्रमुख सैन्य अधिकारी कहलाता था, ग्राम में प्रमुख मुखिया था। तो प्रशासनिक वाला सिस्टम खत्म हो गया। थोड़े से भी पॉइंट आपको आते हैं और थोड़ा सा मुगल वाले में लिख दीजिएगा, मुगल के बारे में, और मकसद लिख दीजिएगा कि इनका प्रचार प्रसार फैलाना था। मुगल के बारे में लिखिएगा, सभी क्वेश्चन आप याद रखिएगा कि अगर आपको प्रशासनिक के क्षेत्र में पूछा जाता है, सामाजिक क्षेत्र में पूछा जाता है, तो मुगल के बारे में भी थोड़ा लिखें, फिर उसके बारे में लिखें कि प्रशासनिक क्षेत्र में ये प्रमुख था, मनसबदारी थी, वजीर था, सम्राट था, है ना। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मंगोलों ने सामाजिक क्षेत्र में क्या उल्लेख योगदान दिया? मुगल शासक पूर्णतः विदेशी थे, इसके कारण खान पान भी विदेशी था। सामाजिक क्षेत्र में अब हम आ गए हैं ना। समाज में महिलाओं की स्थिति खराब थी, बाल विवाह व पर्दा, जो पर्दा प्रथा थी उसको रखा जाता था। महिलाओं को भोग विलास की वस्तु समझा जाता था, जो काफ़ी गलत था, है ना। तो आप समझ गए होंगे, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आप बिल्कुल भूलेंगे नहीं कि प्रत्येक बुधवार और क्या खासियत क्या थी इनकी, इंपॉर्टेंट भी एक चीज़ थी, अच्छी भी चीज़ थी, ये चीज़ खराब हो गई। बुधवार को जनता दरबार होता था मुगलों में। सामाजिक न्याय के लिए तीन अदालतें भी थीं जो जनता के लिए थीं। हुमायूं ने बाहर नगाड़ा रखवा दिया था, अगर किसी को प्रॉब्लम होती थी तो वो न्याय जो है लेने आता था, उसको बजाकर न्याय मांग सकता था। याद हो गया सामाजिक पर्दा प्रथा, महिलाओं की स्थिति खराब थी, विवाह दहेज प्रथा, समाज में महिलाओं की स्थिति खराब होने से, और इनका जो पूर्णतः विदेशी ये थे इसलिए खान पान भी विदेशी था, जनता दरबार होती थी, अगर कोई को समस्या होता था तो फिर जो है ये अदालत में जाते थे, जिसके लिए तीन अदालतें बनवाई गई थी। हो गया, कोई अपनी भाषा में लिखना है दोस्तों, नंबर अगर अच्छे लाने हैं तो किताबी भाषा को रट कर मत जाइएगा। एक क्वेश्चन पूछा जाता है, मुगलों ने सांस्कृतिक क्षेत्र में क्या योगदान दिया? प्रशासनिक क्षेत्र हमने पढ़ लिया, हमने सामाजिक क्षेत्र पढ़ लिया, अब हम आते हैं सांस्कृतिक क्षेत्र। भारत में अनेक परंपराएं भी मुगलों के आने पर हुई। भारत में मुस्लिम संस्कृति का प्रचार प्रसार बढ़ा। ये लोग भारतीय संस्कृति को हेय दृष्टि से देखते थे, यानी खराब दृष्टि से देखते थे। मुगल क्या करते थे, भारत की संस्कृति को कैसे देखते थे, खराब दृष्टि से देखते थे। अब तो ये पॉइंट आप भूलेंगे नहीं। योगदान क्या था संस्कृति का? समाज में तलाक, दहेज जैसी प्रथाएं भी एक मुसलमान प्रथाएं थीं। एक मुसलमान कई निकाह कर सकता था, लेकिन जबकि स्त्रियां जो हैं वो एक से ज़्यादा निकाह नहीं कर सकती थीं, उनमें अनुमति नहीं थी। दूसरी संस्कृति है अजमेर पानीपत में बड़े शहरों में मेले लगते थे, जिसमें मुस्लिम संस्कृति को देखा जा सकता था। ये वाला जरूर इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखिएगा, दहेज तलाक वाला और शादी वाला, है ना।
जो सांस्कृतिक के से रिलेटेड आता है, और ये आपको सामाजिक में भी लिखोगे तो भी गलत नहीं करेगा। इनके शासनकाल में शिक्षा का केंद्र आगरा था। जी हाँ बिल्कुल। मुस्लिम शिक्षा के साधन जो है मकतब मदरसे थे। शासन में हुक्के का प्रचलन था, नृत्य का प्रचलन था। नृत्यकी को निम्न समझा जाता था, यानी खराब समझा जाता था। एक क्वेश्चन बहुत आता है कि बाबर ने क्या लिखा? तुजुक ए बाबरी लिखी। अबुल फजल ने क्या लिखा? आईने अकबरी लिखी। फैजी ने क्या लिखा? अकबरनामा लिखा। सभी फारसी जो है पुस्तकें हैं, इनका भी भारतीय संस्कृत पर असर पड़ा है। इस काल में हिंदी भाषा का सर्वाधिक विकास हुआ है। इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, तुजुक ए बाबरी तुज बाबर ने लिखा है, आईने अकबरी अबुल फजल ने लिखा है, अकबरनामा फैजी ने लिखा है। ठीक है, चलते हैं दोस्तों, क्योंकि ये रिवीजन पार्ट है, आप समझ गए होंगे। एक बार और देखना, एग्जाम के एक घंटे पहले सारा क्लियर हो जाएगा। मुगल से संबंधित कोई क्वेश्चन नहीं छूटेगा। मुगल का कला के क्षेत्र में क्या क्या योगदान रहा, हमने पढ़ लिया, ऊपर सबसे पहले पढ़ा था, क्या पढ़ा था? प्रशासनिक पढ़ा था, सामाजिक पढ़ा, फिर उसके बाद हमने सांस्कृतिक पढ़ा। अब लास्ट पढ़ते हैं कला के क्षेत्र में क्या योगदान था, फिर उसके बाद क्वेश्चन और करते हैं। इनका कला के क्षेत्र में बहुत अधिक योगदान रहा है, इसलिए इन्हें कलात्मक युग के नाम से भी जाना जाता है। जी हाँ बिल्कुल, आप समझ गए होंगे। योगदान क्या रहा है? शाहजहां ने अपनी बेगम मुमताज़ के याद में ताजमहल का निर्माण कराया, जो कि कला की दृष्टि से आगरा में काफ़ी प्रसिद्ध है। आपको ये भी याद पता है, लेकिन आपको लिखना है, इसलिए आपको याद दिलवा दे रहे हैं। अकबर के दरबार में सुलेख आठ प्रकार की होती थी और ये सुलेख जो है जरी की कलम से लिखी जाती थी, याद रखिएगा। हुमायूं की पत्नी हमीरा बानो बेगम ने दिल्ली में हुमायूं का मकबरा बनाया। किसने बनाया? हुमायूं की पत्नी ने हुमायूं का मकबरा बनाया, जो काफ़ी प्रसिद्ध है। अकबर के अलावा सभी मुगलों ने चित्रकला, दुर्ग, मकबरे, मीनारें आदि बनाई। आपको इसमें से सारे पॉइंट जरूर नहीं है, जरूरी नहीं है याद रहें, लेकिन दो चार पॉइंट आपको याद रहें और साथ में साथ में मुगल का थोड़ा लिख दो और मुगल के शिक्षा के बारे में लिख दो, केंद्र आगरा था, ठीक है। कोई भी क्वेश्चन अगर मुगल के बारे में आए तो आप थोड़ा सा प्रशासनिक से उठाइए, थोड़ा सा कला से उठाइए, थोड़ा सा सांस्कृतिक से उठाइए, सभी से लिख दीजिएगा, आपको पूरे में पूरे नंबर मिलेंगे। यह हमारा वादा है। यद्यपि इस्लाम धर्म में चित्रकला का विरोध कर किया जाता था, फिर भी मुगल वंश में इसका सर्वाधिक विकास हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन एक काफ़ी इंपॉर्टेंट आता है दोस्तों कि मुगलों के चार स्मारकों की व्याख्या करो। पहला ताजमहल, शाहजहां द्वारा बेगम मुमताज़ के लिए आगरा में निर्मित कराया गया ये ताजमहल 22 वर्ष लगे हैं, साढ़े चार करोड़ का खर्चा आया है, ठीक है। आगरा का किला यानी लाल किला अकबर के द्वारा बनवाया गया आगरे में है। ये याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो नंबर पर पूछा जाता है, मुगलों के चार स्मारक, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि फतेहपुर सीकरी सम्राट अकबर द्वारा फतेहपुर सीकरी में निर्मित कराया गया है। क्या? फतेहपुर सीकरी। एतमादुद्दौला का मकबरा जहांगीर ने बनवाया है। ये मकबरा बनाया गया जिसमें स्वच्छ संगमरमर व कीमती पत्थर का इस्तेमाल करा गया है। ठीक है, तो ये ताजमहल आगरा का लाल किला, फतेहपुर सीकरी, एतमादुद्दौला। ताजमहल शाहजहाँ ने बनवाया, आगरा किला अकबर ने, फतेहपुर सीकरी अकबर ने, एतमादुद्दौला का किला जहांगीर ने। ये मुगल काल के चार प्लेस थे इंपॉर्टेंट। छोटे छोटे क्वेश्चंस बनते हैं, कैसे बनते हैं? बाबर ने किस ग्रंथ की रचना करी? बाबरनामा, क्लियर, कोई डाउट? No doubt. Humayun का मकबरा कहाँ है? दिल्ली में है। फतेहपुर सीकरी की दो प्रमुख इमारतें लिखिएगा, बुलंद दरवाजा दरवाजा लिख दीजिएगा या फिर पंचमहल लिख लिख दीजिएगा। आगरा की मोती मस्जिद किसने बनवाई? शाहजहाँ ने बनवाई। जी हाँ दोस्तों। औरंगजेब का मकबरा कहाँ है? औरंगाबाद में है। जी हाँ बिल्कुल। दोस्तों हम समय को ख़राब नहीं करते हैं, इसलिए जल्दी जल्दी करवा रहे हैं। और वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों को ज़रूर बताना कि आपका Guruji WORLD परिवार आपके लिए बेहतर और उम्दा रिवीजन करवा रहा है, क्योंकि हम यूपी टेट और सी टेट में आपके लिए कुछ बेहतर करने वाले हैं, इसलिए जान लगा रहे हैं आपके लिए। दिल्ली का लाल किला व जामा मस्जिद किसने बनवाया है? शाहजहाँ ने बनवाया है। बाबर की आत्मकथा का नाम क्या था? तुजुक बाबरी। इसके फा, इसका फारसी अनुवाद को बाबरनामा कहते हैं। हमने आपको बताया था कि तुजुक ए बाबरी किसने लिखी? बाबर ने लिखी है। लेकिन तुजुक ए बाबरी किस भाषा में है? तुर्की में। और अगर इसको फारसी में कर दो तो ये क्या कहलाती है? बाबर कहलाती है, बाबरनामा। दोस्तों अकबर द्वारा निर्मित दो कार्य लिखिएगा, आगरा का किला, इलाहाबाद का किला, दोनों किसने करा है? अकबर ने। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रही होगी, आपको बता देते हैं। यहाँ पर आप जाते जाते एक बात सुन लीजिएगा, एक लाइक मार दीजिएगा, आपसे कुछ नहीं है, एक लाइक और अच्छे दोस्तों को शेयर कर देना। Guruji WORLD आपके लिए पसीना बाहर आए इतनी गर्मी में, तो आप याद रखिएगा कि ये जो है केवल इतनी आपसे उम्मीद करता है कि आप बस उस वीडियो को शेयर करें जिससे सभी दोस्तों का लाभ हो। ठीक है, तो दोस्तों फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। आपके एग्ज़ाम के लिए हम और हमारा परिवार यही तमन्ना करता है, यानी हम और हमारे परिवार की मतलब है कि हम और हमारा हमारे माता-पिता यही उम्मीद करते हैं कि आपके अच्छे नंबर आएँ। तो दोस्तों फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए।